Hello friends, welcome all of in quality and facts. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं INDIAN POLITY का लेक्चर नंबर 13, जिसमें हम स्टडी करेंगे यूनियन एग्जीक्यूटिव यानी केंद्रीय कार्यपालिका को। और केंद्रीय कार्यपालिका में हम समझने की कोशिश करेंगे president, prime minister and council of minister के रोल को। तो ये वीडियो जो स्पेसिफिक हमारी है ये यूनियन एग्जीक्यूटिव के ऊपर है, केंद्रीय कार्यपालिका के ऊपर है। तो यहाँ पे हम स्पेसिफिकली President, Prime Minister या फिर Council of Minister को स्टडी नहीं करेंगे, बल्कि यूनियन एग्जीक्यूटिव के तौर पर उनके क्या कार्य होते हैं, किस तरीके से वो फंक्शन करते हैं, उसी को हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसकी इंट्रोडक्शन। दोस्तों, सभी को पता है कि कार्यपालिका से अभिप्राय कानूनों को लागू करने वाली संस्था से है। तो तीन हमारे पार्ट रहते हैं, पहला आपका लेजिस्लेटिव रहता है, दूसरा आपका एग्जीक्यूटिव और तीसरा आपका जुडिशरी। तो एग्जीक्यूटिव का काम होता है कानूनों को लागू करना। भारत में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, जिसमें कार्यपालिका के दो रूप रहते हैं, एक वास्तविक कार्यपालिका होती है और दूसरी नाममात्र कार्यपालिका होती है। नाममात्र कार्यपालिका की अगर हम बात करें तो नाममात्र कार्यपालिका में राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति शामिल होते हैं, जबकि वास्तविक कार्यपालिका में नौकरशाही और राष्ट्रपति को सहायता एवं सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री के साथ मंत्री परिषद शामिल होती है। यहाँ हम राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और केंद्रीय मंत्री परिषद को कार्यपालिका के कार्यों और उत्तरदायित्वों के स्तर पर समझने की कोशिश करेंगे। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद कार्यपालिका के कार्यों के अतिरिक्त विधायी और न्यायिक कार्य भी करते हैं, उन्हें हम आगे के अध्यायों में समझने का प्रयास करेंगे। साथ में कार्यपालिका के लिए संवैधानिक प्रावधानों को भी इसमें समाहित किया जाएगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे बात करूँ, जब हम President को पढ़ते हैं तो President को पढ़ने के लिए ऑलमोस्ट हमारे को दो या तीन क्लासेस की ज़रूरत पड़ती है। दो या तीन घंटे के अंदर अकेले हम राष्ट्रपति को समझ सकते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस तरीके से होता है, उनके फंक्शन क्या होते हैं, उनके वित्तीय कार्य क्या है, उनके आ, उनके विधायी कार्य क्या है, उनके कार्यपालिकीय कार्य क्या है, तो उसको जब हम समझते हैं तो दो से तीन घंटे की क्लास उसके लिए अकेले लगती है। वैसे ही प्रधानमंत्री, Council of Minister के लिए अलग से क्लास लगती है। लेकिन यहाँ पे हम स्पेसिफिकली President या फिर Prime Minister को नहीं पढ़ रहे हैं, यहाँ हम सिर्फ केंद्रीय कार्यपालिका को पढ़ रहे हैं। तो एक चीज़ तो आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर यहाँ पे हो गई होगी, केंद्रीय कार्यपालिका तीन तत्वों से बनके, आ, मिलकर बनती है। तीन तत्व यहाँ पे रहते हैं।
पहला आपका President और वाइस President, सेकंड आपका Prime Minister और आपका उप जो प्रधानमंत्री होते हैं वाइस Prime Minister, थर्ड आपकी रहती है Council of Minister. तो ये तीन हमारे पास सेंटर के अंदर एग्जीक्यूटिव रहती है। चौथी इसके लिए जो सिविल सर्विसेज होती है जिसे ब्यूरोक्रेसी कहते हैं, वो फोर्थ पार्ट इसका रहता है। तो देख लेते हैं, सबसे पहले देखते हैं राष्ट्रपति को। तो राष्ट्रपति देश का मुखिया होता है, ठीक है। देश का मुखिया कौन होता है? राष्ट्रपति या राष्ट्र का मुखिया कह लीजिए, जबकि सरकार का मुखिया होता है प्रधानमंत्री। और राष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचिका के सदस्यों द्वारा किया जाता है। एक इलेक्टोरेट बनता है इसके लिए, जिसमें कौन-कौन होते हैं? संसद के दोनों सदनों के चुने हुए या फिर आपके निर्वाचित सदस्य। समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार राज्यों में विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा एकल संक्रमणीय मत द्वारा इनका चुनाव किया जाता है। तो क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि कौन-कौन इलेक्टोरेट के अंदर या निर्वाचिका के अंदर होते हैं, वो होते हैं संसद के दोनों सदनों के चुने हुए सदस्य और आपकी जो विधायिका होती है उसके जो चुने हुए या निर्वाचित सदस्य होते हैं वो ही इसमें भाग लेते हैं। और दो ऐसे केंद्र शासित प्रदेश है, पुदुचेरी और दिल्ली, जहां से विधायिका के सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचन में अपना योगदान देते हैं और इसके साथ तीसरा अभी जम्मू कश्मीर जुड़ रहा है। राष्ट्रपति को भारत का नागरिक होना आवश्यक है और उनकी आयु 35 वर्ष से कम ना हो और वह लोकसभा के सदस्य के रूप में चुने जाने के योग्य हो। वो दिवालिया ना हो, पागल ना हो, इस तरीके की कई प्रकार की योग्यताएं हैं जिसको अलग से आप स्टडी करते हैं। तो डेफिनेटली आपने एम लक्ष्मीकांत ली होगी, तो वहां से भी आप इसको स्टडी डीपली कर सकते हैं अगर President को आप स्टडी कर रहे हैं। उनके कार्य की अवधि पांच वर्ष होती है और वो पुनर्निर्वाचन के लिए भी पात्र रहते हैं। उन्हें पद से हटाने की प्रक्रिया संविधान के अनुच्छेद इकसठ में अपीचमेंट जो प्रोसेस होती है, इन्हें पद से हटाने की जो प्रोसेस है वो अनुच्छेद इकसठ में निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार होती है। राष्ट्रपति अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति को संबोधित करते हुए भी दे सकते हैं। राष्ट्रपाल जो पति होते हैं उनके कार्यपालिका कार्य की अगर बात करें तो भारत में राष्ट्रपति एक नाम मात्र कार्यपालिका है, रबड़ स्टैंप भी इसे कहा जाता है। सरकार के सभी कार्य मंत्रिपरिषद द्वारा राष्ट्रपति के नाम से ही किए जाते हैं। जितने भी कानून बनते हैं, जितने भी आपके विधेयक आते हैं, जितने भी आपकी अमेंडमेंट्स आती है, वो क्या है, राष्ट्रपति के नाम से ही किए जाते हैं। इसलिए राष्ट्रपति अपने कार्यपालक कामों के लिए जिम्मेवार भी नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि सारे काम किसके द्वारा किए जाते हैं, मंत्रिपरिषद के द्वारा किए जाते हैं राष्ट्रपति के नाम पर। राष्ट्रपति क्योंकि नाम मात्र है, इसलिए राष्ट्रपति अपने कार्यों के लिए जिम्मेवार नहीं होते हैं। संसद द्वारा बनाए गए कानून और अधिनियम राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ही लागू किए जाते हैं। तो लागू किए जाते हैं, दैट्स मीन कार्यपालिका का ये प्रमुख काम है राष्ट्रपति का।
राष्ट्रपति अध्यादेश अनुच्छेद 123 के द्वारा स्वयं भी कानून लागू कर सकता है जो छह महीने के लिए मान्य रहता है। कोई भी ऑर्डिनेंस आता है तो छह महीने के लिए बनता है, हालाँकि उसको छह महीने के बाद आगे और बढ़ाया जा सकता है। राष्ट्रपति सेना का भी सेनापति होता है और आपातकालीन जो स्थिति होती है आपातकालीन, उसमें सारी शक्तियाँ राष्ट्रपति के नाम से ही प्रयोग की जाती है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति इत्यादि के लिए प्रावधान करने की राष्ट्रपति को विशेष शक्तियाँ प्राप्त रहती है। हालाँकि राष्ट्रपति कार्यपालक है, लेकिन संसदीय स्वरूप वाली सरकार में यह विधायी और न्यायिक कार्य करने की भी शक्तियाँ रखता है। तो ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। हम यहाँ पे सिर्फ़ कार्यपालिक की ये शक्तियाँ इनकी देख रहे हैं, इसके साथ इनके पास कुछ वित्तीय पावर भी होती है, फाइनेंशियल इमरजेंसी ये लागू कर सकते हैं। इनके पास इमरजेंसी पावर तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन के तहत भी होती है, ठीक है। और इनके पास सर्वोच्च न्यायालय की सलाह लेने की जो पावर रहती है आर्टिकल एक सौ तैंतालीस, वन फोर थ्री, इसके साथ क्षमादान की शक्ति आर्टिकल बहत्तर, इस तरीके से कई प्रकार की शक्तियाँ हैं, कई प्रकार के कार्य हैं, तो वो आपको अलग से स्टडी करने की जरूरत है। तो अब यहाँ पे देखते हैं उपराष्ट्रपति को। उपराष्ट्रपति भी हमारी एग्जीक्यूटिव का एक हिस्सा है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य ना होते हुए भी उसका पदेन सभापति होता है। राज्यसभा के समस्त विधायी और कार्यकारी काम उपराष्ट्रपति की अगुवाई में की जा, किए जाते हैं, ठीक है, क्योंकि सभेन जो सॉरी पदेन जो सभापति है वो होता है आपका उपराष्ट्रपति, इसलिए उन्हीं के देखरेख में होते हैं राज्यसभा के अधिकतर कार्य। राष्ट्रपति के पद की रिक्ति की स्थिति में यह कार्यवाहक राष्ट्रपति का कार्य करते हैं, लेकिन छह माह के बाद इलेक्शन होना जरूरी है अगर राष्ट्रपति का पद खाली होता है। और आपने कई एग्जाम्पल देखे होंगे कि हमारे जो उपराष्ट्रपति है वो आगे चलकर राष्ट्रपति भी बने हैं, और दो या तीन बार ऐसा हुआ है कि उपराष्ट्रपति ने कार्यवाहक राष्ट्रपति का काम किया है। उपराष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचिका के सदस्यों द्वारा होता है, जिसमें एकल हस्तांतरणीय मत द्वारा समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति के लिए संसद के सदस्य राज्य विधानमंडलों के सदस्य होते हैं, जबकि उपराष्ट्रपति के लिए केवल और केवल संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं। और उनकी योग्यताओं की बात करें तो वो भारत के नागरिक हो, उनकी आयु 35 वर्ष से कम ना हो और राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए पात्रता रखते हों। उनके पद की अवधि पाँच वर्ष होती है और पुनर्निर्वाचन के भी वो पात्र होते हैं। अनुच्छेद सतासठ बी में निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार इन्हें पद से भी हटाया जा सकता है, ठीक है। जैसे आर्टिकल 61 में आ, राष्ट्रपति को हटाने की बात की गई है, वैसे ही आर्टिकल 67 बी में उपराष्ट्रपति को हटाने की बात की गई है। नेक्स्ट प्रधानमंत्री। सैद्धांतिक रूप से समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, जबकि यथार्थ एक्चुअल तौर पर जब हम देखते हैं तो कार्यपालिका की वास्तविक सत्ता प्रधानमंत्री सहित मंत्री परिषद में निहित होती है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसकी शक्तियों के प्रयोग करने में एवं सहयोग एवं परामर्श देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान कौन होगा? प्रधानमंत्री आर्टिकल 74 में कहा गया है। परंतु चवालीसवां संशोधन अधिनियम द्वारा ये व्यवस्था की गई कि मंत्रिपरिषद द्वारा दी गई सलाह को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, परंतु ऐसे पुनर्विचार के बाद की गई सलाह को राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य है। यानी फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में ये कहा गया कि जो मंत्रिपरिषद सलाह देती है, राष्ट्रपति एक बार उसे वापस भेज सकता है कि एक बार दोबारा से आप इसके ऊपर चिंतन करो, लेकिन जब दोबारा चिंतन करके वो वापस आती है राष्ट्रपति के पास तो राष्ट्रपति को वो साइन करना ही पड़ता है, वो सलाह माननी ही पड़ती है। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। अनुच्छेद 75 जो लोकसभा में बहुमत दल प्राप्त दल का नेता चुना गया हो, परंपरा अनुसार त्रिशंकु लोकसभा की स्थिति में राष्ट्रपति सबसे बड़ा दल या गठबंधन के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। तो स्वविवेकी शक्तियाँ भी कुछ राष्ट्रपति के पास है। वैसे तो सिंपली क्या रहता है, जैसे दो पार्टी है, पार्टी एक और पार्टी दो। पार्टी एक को अगर फिफ्टी प्लस वन सीट्स प्राप्त हुई, फिफ्टी परसेंट प्लस वन, तो डेफिनेटली यहाँ का नेता बनेगा। लेकिन होता क्या है कि इसको फिर इस यहाँ पे त्रिशंकु यानी गठबंधन की सरकार बन गई, एक को मिली तीस, एक को मिली चालीस प्रतिशत और तीसरे को भी मिली तीस प्रतिशत। तो तीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत और तीस प्रतिशत, ये सौ प्रतिशत सीटें हैं। तो राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियाँ ये है, हालाँकि यहाँ से अगर प्रधानमंत्री कैंडिडेट खड़ा हो रहा है, कोई बनना चाह रहा है, यहाँ से भी बनना चाह रहा है और यहाँ से भी, तो राष्ट्रपति सबसे ज़्यादा जिसके पास सीटें हैं, सबसे ज़्यादा वोट परसेंट है, उसी दल के नेता को प्रधानमंत्री बनाता है। संविधान में प्रधानमंत्री पद की योग्यता का वर्णन नहीं किया गया है, क्योंकि प्रधानमंत्री के लिए संसद का सदस्य होना अनिवार्य है, इसलिए उसमें उन योग्यताओं का होना आवश्यक है जो संसद सदस्य में होती है। इसके अतिरिक्त उसे सदन में बहुमत प्राप्त दल का नेता होना चाहिए। प्रधानमंत्री का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, परंतु उसका कार्यकाल लोकसभा के बहुमत पर निर्भर करता है, बहु या समर्थन पर निर्भर करता है। अगर ऐसा हुआ कि सरकार पाँच साल से पहले ही चार साल में गिर गई तो कार्यकाल चार साल का हो गया। सरकार जैसे अटल बिहार बिहारी वाजपेयी की तेरह दिन की थी तो तेरह दिन के लिए प्रधानमंत्री तो ऐसा डेफिनेट नहीं है। जब तक समर्थन प्राप्त है लोकसभा में तब तक उसका कार्यकाल रहता है और सरकार का कार्यकाल डेफिनेटली पाँच साल है तो प्रधानमंत्री का भी पाँच माना जाता है। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति एवं मंत्री परिषद के बीच संवाद की भूमिका निभाता है। ठीक है, राष्ट्रपति क्या है प्रधानमंत्री क्या है, राष्ट्रपति को सूचनाएँ देता है और मंत्रिपरिषद जो डिसीज़न लेते हैं वो राष्ट्रपति तक पहुंचाता है, यानी एक प्रकार के बिचौलिया का काम करता है राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच प्रधानमंत्री। तो संसद और प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता होता है, वह संसद सत्र को आहूत एवं सत्रावसान करने संबंधी सलाह राष्ट्रपति को देता है। हालाँकि राष्ट्रपति सत्रावसान भी करता है और संसद को बुलाता भी है, लेकिन किसकी सिफारिश पर? प्रधानमंत्री की सिफारिश पर। राष्ट्रपति से किसी भी समय लोकसभा विघटित करने की सिफारिश कर सकता है। संसद में सरकार की नीतियों की घोषणा करना, मंत्रिपरिषद का विस्तार करना या उसमें फेरबदल करना प्रधानमंत्री का कार्य है। इसके साथ ही वह केंद्र सरकार का प्रमुख प्रवक्ता भी होता है। देश की सेनाओं का राजनीतिक प्रमुख भी ये होता है। ठीक है, देश की जो सेना है उसका सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति। ठीक है, और सेनाओं का राजनीतिक प्रमुख कौन होता है? पॉलिटिकल प्रमुख वो होता है प्रधानमंत्री। राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद, राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद, नीति आयोग का अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री होता है। इस प्रकार प्रधानमंत्री की देश में राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में अति महत्वपूर्ण और प्रभावी भूमिका है। तो इस तरीके से ये केंद्रीय कैबिनेट के अंदर या फिर एग्जीक्यूटिव के अंदर अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मंत्री परिषद यानी Council of Minister, दो चीजें हैं, एक होता है Council of Minister और दूसरा होता है कैबिनेट। दोनों अलग अलग चीजें हैं, आई होप सभी को पता होगा। Council of Minister एक बड़ी बड़ी संस्था होती है जिसमें सत्तर से अस्सी या इक्यासी तक भी हो सकते हैं मिनिस्टर, इक्यासी, क्योंकि निर्धारित किया गया कि पंद्रह प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होंगे, पंद्रह प्रतिशत से कम होंगे, तो पाँच सौ पैंतालीस आपके टोटल सदस्य है, तो पाँच सौ पैंतालीस का पंद्रह प्रतिशत ऑलमोस्ट इक्यासी के आसपास आता है। ठीक है, और कैबिनेट के अंदर 10 से 15 ही सदस्य होते हैं, तो ये ही फर्क है मंत्रिमंडल और मंत्री परिषद में। तो मंत्री परिषद को देखते हैं। यह केंद्र की सर्वोच्च कार्यपालिका होती है। सर्वोच्च कार्यपालिका यानी प्रधानमंत्री भी क्या है, कार्य जो आपका मंत्री परिषद है उसकी ही सिफारिशों के ऊपर काम करता है, राष्ट्रपति तो करता ही है।
राष्ट्रपति को उनके कार्यों में सहायता करने और सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मंत्रिपरिषद की स्थापना होती है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है व राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करता है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, जबकि उसके जो मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है तो इसको आपने बिल्कुल ध्यान में रखना है। जो मंत्री परिषद होती है सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? संसदीय शासन व्यवस्था में सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति। और जो मंत्री व्यक्तिगत रूप से, क्योंकि मंत्रियों को हटाने का जो अधिकार है वो राष्ट्रपति को दिया गया है, तो व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं। संघ के प्रशासन या कार्य और उनसे संबंधित विधानों और सूचनाओं के प्रस्तावों से संबंधित मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों की सूचना राष्ट्रपति को देना प्रधानमंत्री का कर्तव्य होता है। अनुच्छेद चौहत्तर मंत्रिपरिषद से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद पचहत्तर मंत्रियों की नियुक्ति, कार्यकाल, योग्यताओं से संबंधित है। तो ये चीज भी आपको क्लियर होनी चाहिए। आर्टिकल 74 रिलेटेड किससे है? Council of Minister से। Council of Minister की बात की गई है आर्टिकल 74 में, जबकि आर्टिकल 75 में जो Council of Minister होते हैं उसके जो मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है, Council of Minister की बात नहीं बल्कि मिनिस्टर के क्या-क्या उनके कार्यकाल होते हैं, उनके वेतन, भत्ते, योग्यताएं सभी आर्टिकल 75 में दी गई है। और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे है, इक्यानवे संवैधानिक संशोधन 2003 के अनुसार प्रधानमंत्री समेत मंत्रिपरिषद की संख्या 15% से अधिक नहीं हो सकती है। और ये ना केवल सेंटर में लागू हुआ है इक्यानवे संवैधानिक संशोधन, बल्कि स्टेट में भी लागू हुआ है। मंत्रिपरिषद में तीन प्रकार के मंत्री पाए जाते हैं। सबसे उच्च दर्जे के होते कैबिनेट मंत्री, दूसरे नंबर पे आते हैं राज्य मंत्री या स्वतंत्र प्रभार के मंत्री भी इन्हें कहा जाता है, और, और ये कैबिनेट मंत्री की सहायता भी करते हैं। और तीसरे प्रकार के होते हैं आपके उप मंत्री, और उप मंत्री राज्य मंत्री या कैबिनेट मिनिस्टर की सहायता के लिए काम करते हैं। एडिशनल स्टडी की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि हम यूनियन जो एग्जीक्यूटिव है उसको यहाँ पे स्टडी कर रहे थे, केंद्रीय कार्यपालिका, जिसके अंदर हमें समझना था कि केंद्रीय कार्यपालिका में कौन-कौन सदस्य होते हैं, कौन-कौन वहाँ पे काम करते हैं। तो ऑलमोस्ट हमने यहाँ पे सब कुछ देख लिया है केंद्रीय कार्यपालिका के बारे में कि उसमें आपका President होता है, वाइस President होता है, उसमें आपके Prime Minister होते हैं, उसमें आपकी Council of Minister होती है। चौथे प्रकार की जो रहती है वो आपकी ब्यूरोक्रेसी रहती है, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी ग्रास रूट लेवल पर डिसीजंस को लागू करती है, ठीक है।
अब एडिशनल स्टडी आपने क्या करनी है? एडिशनल स्टडी के लिए आपको राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री के कार्यपालिका कार्यों के अतिरिक्त अनेक अन्य कार्यों का भी अध्ययन करना है। ठीक है, Prime Minister का आप अध्ययन करोगे तो Prime Minister के क्या-क्या काम होते हैं, किस तरीके से उनकी नियुक्ति होती है, क्या उनके वेतन भत्ते होते हैं, क्या उनकी वित्तीय पावर्स उनके पास है, फाइनेंशियल पावर क्या है उनके पास, एग्जीक्यूटिव पावर क्या है, फाइन या फिर उनके पास आपकी विधायी लेजिस्लेटिव पावर क्या है, तो वो अलग-अलग से आपको स्टडी करना पड़ेगा। तो ये आपको डिटेल में इसको जब आप पढ़ेंगे, एज अ स्पेसिफिकली आप जब पढ़ेंगे प्रधानमंत्री को या फिर राष्ट्रपति को, तो आपको डिटेल में स्टडी करना पड़ेगा। यूनियन एग्जीक्यूटिव में आपको इतना ही स्टडी करने की जरूरत है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की क्रमबद्ध सूची भी आपको पता होना चाहिए। जैसे सबसे पहले आपके राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद है, उसके बाद दोबारा वो राजेंद्र प्रसाद ही बनते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको डिटेल में अभी तक राम, रामनाथ कोविंद और मुर्मू तक ये पूरा आपको एक आइडिया होना चाहिए कि पहले कौन से बने, उसके बाद कौन से, उसके बाद कौन से। तो इसके लिए शॉर्टकट ट्रिक भी आप बना सकते हैं और मेरे यूट्यूब चैनल पर भी ऑलरेडी अवेलेबल है, ताकि क्वेश्चन आपके लिए राष्ट्रपतियों की सूची को अरेंज करने के लिए आए कि कौन सा पहले आया, कौन सा बाद में आया, तो आप आसानी से उसको कर पाए। वही उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के संदर्भ में भी आपको स्टडी करना पड़ेगा। और इससे रिलेटेड जो संबंधित संशोधन है वो भी आपको स्टडी करने पड़ेंगे कि राष्ट्रपति की जो शक्तियाँ हैं उन्हें कहाँ सीमित किया गया, कहाँ जैसे कौन सा संशोधन था जिसमें उपराष्ट्रपति के चुनाव से रिलेटेड व्यवस्था की गई, या फिर राष्ट्रपति के चुनाव के लिए जो 1971 की समय सीमा जो आपका बेस ईयर बनाया गया था वो कौन से अमेंडमेंट में बनाया गया, 2026 तक जो सील किया गया है राष्ट्रपति के लिए जो आप कह सकते हैं जो आपका निर्वाचिका बनती है उसके जो सदस्यों के मत मूल्य है, तो उसके लिए कौन सा संशोधन हुआ। तो इस तरीके से संशोधन आपको देखने पड़ेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट हुए हैं। कार्यों, शक्तियों और प्रक्रियाओं से संबंधित प्रमुख अनुच्छेदों का अध्ययन भी आपको करना पड़ेगा। जैसे राष्ट्रपति को इमरजेंसी पावर किस अनुच्छेद में दी गई है, राष्ट्रीय आपातकाल की, क्षेत्रीय जो आपका राज्य स्तर पर आपातकाल की, वित्तीय आपातकाल की, क्षमा करने की उनकी, और जो आहूत करते हैं संसद को, वो शक्ति किस अनुच्छेद में है। इस तरीके से आपको कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल, सारे तो आपके लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको पता होने चाहिए। और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में बदलती भूमिका का भी तुलनात्मक अध्ययन करना पड़ेगा, क्योंकि कंपैरेटिव क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं। बोला जाता है कि अमेरिका का जो राष्ट्रपति है भारत के राष्ट्रपति से किस प्रकार से भिन्न है, या फिर कौन ज़्यादा पावरफुल है और कौन कम पावरफुल है, या फिर प्रधानमंत्री, इंडिया के प्रधानमंत्री की ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के साथ भी कंपैरिजन कई बार पूछा जाता है। तो इस तरीके से कंपैरेटिव स्टडी भी आपको थोड़ी बहुत इस मामले में करनी पड़ेगी।
तो दोस्तों ये था यूनियन एग्जीक्यूटिव का हमारा एक छोटा सा लेक्चर। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.